जन्मली मात्र नभै कर्मली बनियामा नमस्कार संसार का संपूर्ण आमा ब्रती समर्पित कारिक्रम आमा को एक नया स्रिंग खलामा तपनलाई स्वागत्छा मगवरी माल परबतकू तिलाहार मा जन्मी एर चिकित सक छेत्रलाई अंगाले का उनी फ्रांसिस फंटेन पुरस कारबाट सम्मानित हुन सफल बेक्ति हुन जसले मुटू रोगी को उपचार का लागी नेपाल मा पहिलो पटक नया प्रविदी भीत्रे आयरा मुटू को उपचार लाई सहज मात्र बनाये नन सबय को पहुच मा पनी पुर्याये तिती मात्र नभाई चिकित साथ छेत्रमा उनले पुर्याये को अतुलनिय योगदान को कदर गर दै सरकार ले उनलाई विद्या बुषन को पुरसकार बाट सम्मानित सम्मेत करे यवटा कुशल चिकित सक को रूपमा मात्र उनको भुमिका सिमित भायना समात्सेमिको रूपमा पनी आफुलाई उभ्याउन सफल भाय उनी अर्थात मुटुरोग बिशेशक्य डाक्टर अनिल भाटराई उनलाई यो उचाईसम्म पुर्याउना अजब भनों उनलाई योटा योग्य र सम्मानित व्यक्तिको दर्जादिलाउनको लागी उहां कि आमा सरीता भटराई को योगदान अतुलनी रहेको छा आमा सरीता भटराई र संतान हरुप्रतिको मात्र प्रेम र समर्पन को यो संतर्वा उहां सरीता भटराई सम्जान दे आमालाई आमा को माया अने को ते एती पवित्र एती निश्चल एती निश्वार था तेस्ट तो कुने बश्टो ने ओंदे ना आमा को बयान ग़रेरे साथ देश हैने ते एती पवित्र बस्तो बहला कि अपती गार गषर दुनियी वहां है बहले वहां माले आमाले दिहनेगवाने बचैतल बास दीख पॉरवपोर्तिको एक अथे ब्लम्हें सरेम के दुखसुक पखना हुंदे अश्छ लागषिए रोशा है आउने बस्केश येये लाला इटा श्रीकायल आऊज अवने, फुर फुर पुर पर्नी आईना तर चाड पर्पा इसता आमदेनी आमला शन्मिशुट ते रहे दुख रमाला आमान्नी चिज तहु सम्चार में येती दुरलब चीज रहिछे आमा इंड्रकला पोडिल की एकली संतान सरिता को जन्मा देहेजार सोर मा पर्वत जिल्यामा भयो एकलो संतान भय का खारण सरिता को बाल्य वस्ता सजिले भीतियो सबय की प्यारी र सालिन सभाब की शरिता परिवर मा एकली छोरी थीन प्रशस्ता जग्रा जमिन भाईकाले बाबा आमा खेदी की शानी मा बेस्थ हुन थे प्रशस्त को बेस्थ जिवन का बाबुजुत्पनी आमा इंद्र कलाली उहां को लालन पालन मा कुनेई कमी हुना दिनु भाईन र भाराखरी पढ़ाऊना बनी पचीपर नु भाईना प्रशस्ता जमिन भाईना आमा संगई पाखा पखेरा पानी पंधेरो गर्नु भाईकी सरीता ले आमा को हौसला का कारण कच्छा दस सम्म पढ़ने अभसर पाऊनु भाईयो पढ़ाईमा अब्बल भाईपनी उहाले पढ़ाईला निरंतर ता दिना भने पाऊनु भाईना गाउका अन्य छोरी हरुले कापी कलम समाउने अभसर पाऊन देई न थिये सरीता को बाबु लाईपनी छोरीले पढ़ेर के गर्ने भनने मानसिताले नगाजे को भने होईना यदि अपी आमा को करकाप का कारण सरीताले दसकच्य सम्म मात्र भाईपनी शिक्षा हासिल गरने अभसर पाऊनु भाईव एवटी महिलाला इत्यो बेला को यो अभसर ले दिलायको यदि सम्म को शिक्षालाईपनी ठूलो मानने अभस्था पकए थियो पांच पड़े पसी भाले बन बादियो छोरी ले अत्ति वेला को सोचनी आई अचोरी ले आबखे सउधा पुरान की चलाहँ धिनान क्यारे अभसर पड़ा बन बादियो एगे आमाले का उटा छोरी माले पड़ा परस अभसर अघ्वाले आमा को बाद्ले में चाहिए एसलसी सम्मागारिया तैसा वी आवार पड़ना पागे ना अए ना उत्पीस्तोस एक हैं मामेश्थ रांब पड़ना अजीपन पड़ा उने अलिए आमके कारणिया में पड़ी हाव किना मन्दा तेती बला अब चोरी मांचेला एती पड़ाशे फुक्षा वन्निखाल को सोच थियो नि ताइपने अमरोथ पर बद जिल्लामा जेवस केटी मांचेला अलिक शिच्छी ते रहिशन ते आगा अईवाग वन्ना पर पड़े का चोरी मांचे तेरे नि थे संतान का खुशी संगयी र माउने र उनिहरू को सफलता को प्रेरक बनने आमाने हुन एदी संतान लेकुने काम बिराये उनिहरू को गलती लाई सच्याओ दे सही मार्ग देखाउने बत प्रदर्शक बने आमाने हुन येस्ती प्रेरणादाई आमा को कोकबात जन्मलीन पायकोमा सरीता आफुलाई एस धर्ते की भाग्यमानी संतान माननु हुन्छ एसरी आमा संगई हास्तेई खिल्देई हुरकानु भायकी सरीताले ग्रामिर महिलाहरूले भोगने नियतिलाई आत्म साथ गर्दै अधियनके बीच मा बिबहागरेर पराई घर जानु भायो मागी बिबहागर्णु भायकी सरीतालाई पराई घर मा अफुलाई गोल मेल हुन धेरे समय लाग्यो हरेक नयादुलाहिले भोगनु परेको समस्याले सरीतालाई पच्छी पच्छाओदा उहालाई आमा को समझनाले लामो समय सताई रहयो ये दिय भी जेठी बुहारी को रुपमा बित्रनु भाय की सरीतालाई सभेको साथ र सहयोब भाय काले जिबन को नया अध्यायलाई निरंतरता दिना तेती घारो भने भायना आंभाई दिना घारो तेती घारो पुरे न रहर जाय दें गारो देनें भाली मोभाई अलाय भ मुद सूरा घारो जहां और जिद्रेटी मैशति कि लें जाय जाओ पीरी भाय crowded साचारा है आजमोंद दो दुझाओ लेंरो र खाजरी काला जोती न भाती वाली करत एब दो इस जो नुटा करो जो गेट अए नगारी से लाज जानी आई ना यू अ मा शोड़ा बहुत्त मेत्र अथ युट्रा मारप़द देखे पड़इचाए आए बहावावाब जेठी बुहारी भायकाले सरीतालाई घर को जिम्मेवारी काधमा थियो तरबनी आफनो जिम्मेवारी बाट बिमुक्न भाय उहाले आफनो कर्तब्य पुरा गर्दे जानु भायो स्रेमाती र बुहारीको जिम्मिवारीलाई सजीलाई पुरा गर्णु भयकी सरीताले बिवाहा भयको दुई बर्स पची संतान लाई जन्मदीनु भयू। जेटु संतान त्यो माथी छो राजनमिदा परिवारमा खुसीले सिमान आघेको थियू। परिवारमा हर्शको बर्सा भयू। इसरी क्रमस सरीताले चार संतान लाई जन्मदीनु भयू। स्रेमान सेच्यक र पंचायती बेवस्ताको राजनेतीमा शक्रिय भयका कारण घरमा समय दिनन अभिहायकाले सरीता एकलेले संतान हुरकाऊना बाध्धिय हुनु पर्यू। जरीले च्राई जरा पाए बाने एकदम ही खुशी हुन्नी के आमार्व। तेस्तों सारी च्राई आतापा हुनु ताई पने ओकाति पायकुर। तो प्रियू। जश्ते इंला पढ़ाई पढ़ानी करमा आई ना इनले पढ़ने वेला में तरह आ र भायू। जस्तो सुकेई परिस्तिती आई परेपनी जती सुकेई दुखा कस्ट परेपनी आफना संतान को हेर चाहामा कुने कमी आउन दिनु भाईना सरीताले आफना संतान को हेर चाहा र हुरकाउने क्रमा सरीताले धेरे दुखा पाउनु भयो आफ आमा भैपची मात्र आफनी आमाले आफनो लागी गर्णू भैको त्याग रसमरपण को अर्थलाई बुजने अवसर उहाले पाउनू भैयू मेवहा गरेर पराई घर गई सके पची पनी आमा इंद्र कलाले उहां को होसला बढ़ाउने गर्णू हों थियू वहां को हरेक दुखा को पलमा आमाले पुने पनी बेला सहयोग गर्ण पुबन हों थियू तुखा को हों थियू निपर पाउने निपर निपर गई सबने सरी घर परिवार रसंतान को जिमेवारी लाइ एकलेले सम्हालनु भय की सरीतालाई संतान हुरकाउन कंगारो भयन जुन दुख्ष कस्ट्र संतान हुरकाउदा सरीताले पाउनु भयको थियो तेशको प्रतिफल सरुप आफना चुडा हरुले गरेको प्रगतिमा आज उहां धेरे खुशी हुन हुन्छा आमा ले आफनो संतान को उच्चल भविष्थे को लागी जुन त्याग र समर्पन गर छिन। त्यों संतान ले आफनी आमा को लागी गरेका माया भंदा कईयों गुणा माथी हुन्छा। राद दिन न भनी या आधा पेट खायर मात्र किन न होस। आफना संतान को लागी हर तरह को कोशिश कर दे संतान को मुहार मा खुशी खोजने आमा कत्ती महान होंचिन। एस्ती महान औनी मम्ता मही आमा को कोक बाट जन्मलीन पायको मा अनिल तेरे खुशी जन। आमा सरिता रचोरा अनिल मम्ता को थप संदर्वसाईत आउंचों तेस अगी एक केछी कुलिष्ट्रा। आफनो हरेकी इच्च्य शक्ति लाई त्यागेर आफनो संतान को सफलता मा खुशी खोजी रहनू भायकी महान आमा सरिता भटराई। आफनो दुख्खलाई भुले रसंतान को मुहारमा खुशी खोजी रहनू भायकी आमा को खुशी को लागी अनिल पनी हर तरह को कोशिश करी रहेका छन। आमाले देखाऊनों भायको सतमार्ग लाई डोर्याउँ देई, उनि आमा को त्याग लाई सफल भायर साकार पार्न तत चित्त भायर लागी रहेका छन। आमागो मुहारमा खुशी रा उचित उपचार नपाय का मुटुरोगी हरुको निश्चुल का उपचार को लागी वेक्तिगत पाहल गर देए। समा सेवामा पनी आपनो पाहिला अगाडी बड़ाई रहेका छन। अनिल भत्राई मुटुरोग विशेशग्य अजवनाउं एकसिलरे मेने थे राक्चोमी अर्थात काखी मुनी प्वाल पारेर गरीने मुटुको सलेक्रिया गरने नया प्रविदी भीत्रयाउना सफल पहिलोचिकत शागुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुश सरेता भत्राई को यूगदान अतुलानिय रह्युशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुशुश भाइलिष्टी है काल मा मिले आमी चार रचार चार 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 चाल मा तो मा तो दस बार बश्चा थे वह दो ऑला अरुदा देरे कुरा चन्य तरह पनि तियो आवस्था मा इवडा आमाले चरा चरेला जिनुपनी माया ममता रो जोगार यहां समा लेवन बहु बहु बहुँ आप तियो कुराला सब्दमा बन गरना पनि सगिनना को जाना किन लागछा मोला तियो आवस्तामा आले लडेरा जुदेरा मामीले बन्दूंचा मा एक्तम सान होना आले जलाक जोलोग याद छागे राधी राधी पुलीस आओनी गार मा रोका डगडा के होनी कदिला पीठर पड़ा हुन भाचम होनी तेसे रीचाएं आमले तेस्तु किसम को फेज पाला चार जना दाजुबाई मद्धे जेटो संतान को रुपमा अनिल को जन्मा देहचार चाउंतिस साल मा परवत को तिलाहार मा भयो बाबु शिक्षन पेशा संग्षंगै राजनितिमा पनी बेस्त भाय का का कारण आमा सरीता एकले लेकुर काउन भयो आमा को सगी संसकार का कारण अनिल साने देखी सरल र मिलन सार सभाग को हनों धियो परहाई मा अब्बल अनिल को इसकुले जीबन पनी राम्रै संग बितियो आफुलाई आवशे परेका कुरा आमाले सजीले पुर्याउने हुदा कुने इकुरा को भाग को शामना गर्णो प पनी सक्रिय भाई का थिये अनिल तरह राजनेतिक जीबन लाई पूर्ण मीराम लगाउंदे उनी सोर वर्षको मेरमा उज्जोल भविसे को गल्पना गर्दे रूस कहे का थिये रूसको आठ बर से बसाय का क्रम मा उनले कार्डियो भास्टकुलर सर्जन पिसे मा सनात कोतर घरे पुछी फेलोशिप मा विद्यावारी धी गरे इस करम मा उनले येरोबियन एशोशियासन फर कार्डियो थरासिस सर्जन मा फ्रांसेस फंटेन पुरसकार हाथ पार्ना शफंग पनी भाई स्कूल लाइफ चाहिए अभवा पोलिटिक्स गर्ने भार वला मला अली कथी पोलिटिकल इंफ्लोएंस नहीं थियो अनी चैली साल को आंदलन पचिजा अपनी अली कथी मैचोड़ भाईयो त्यो अबरा म सुरूमा पोलिटिस्मा लाएं थियो लाए भासन अरु गर्नी त् त्व थी यॉउड़ अनि अजिर जावाब पर्दिय केता भी बि बिन्न मौनति है सबब्राव पार्तिशओर अंदलन थियो नहीं रीम्रे अब स्कूल लाइफ पच्छाडी को लाइफ से का सडी बिते हैं अब स्कूल लाइफ पची चाए माइले मेरा अध्या नरु सपपई बिदेशवाडाई गरे आओ नियुक्ति अध्या ने मेरा अंकल चाहिं तो वहला रुस्मा हुनुटिए अंकल पषनी बुयाख मावाव प करें लिए रिशिष सकेला प्राइज देन चाहिए जिए प्राइज देन चाहिए तेस माचाहिए तुथा फेलेवन माय पाख आगोगर नेपाल बड़ा याद इस लाए चीन आपने कर आपने इंटरनेश्टन अरेना मान नेपाल मान चनएस्था मान चे अपने इस झाल को आइदेन्टिटी यादियो प्रोफेशनल लाइफ को अपरेशन नया प्रविदी बने महीं बित्रा आको नियाया आखे ओने यह काहिमनी बड़ा पुआल गोनाया रार अपरेशन गर्या बने मिडियायाया आको थिया त्यों फर्स्ट शुरु गर्य कमन महीं लेवन लेवन मिनिमल इन्वेजिव काडे अ पुर्वा राष्ट्रपती रामबरन याद बाट बिद्या भुषन को बाट सम्मानित पनी भाई तेस पशी नेपाल फरकिये का अनिल मुट रोगी को पुचार मा मात्र सिमित नवै समाज स्विवा मा पनी सक्रिया सन सैब्द हर्ट संस्था का ध्यक्षे समित रहे का अनिल कालिकोट जस्ता बिकर जिल्ला का जनता हरू र जसले आर्थिक रुप मा कमजोर हुदा मुट को पुचार गर्ण बाट बंचित हुदा मृति वरन गर्ण परेकोश उनिहर को पुचार का लागी पहल गरी रहे का सन र मुट रुप को बारे मा जन चेतना जगाउने काम मा पनी उत्तिकाई दत्त चित्ता सन मुट काता है और मुट को पालए को वन्युट सन्हें है जाड़फ खाइब मुट को आज बाटी परेको आbarëlर को ति मुट को पनी हखाँ है मुट को अवयर्नेutan क्यों परेस्य सित्यु बाट ऩर रहाु पनी सकिन्चाल्ट HOI निक बारेables आश्यु को जीवन मा बिना लक्ष्य कसे लेपनी सफलता हासिल गर्णा सक्देना तिस्तेई आमा को हौसला रप्रेरणानाई संतान को सफलता को सिर्धी बनी दिन छा अनिल्लाई बनी सफलता का लागी आमा को ममता रसाथ बर्दान सावित भयू ममता माई रप्रेरणा की पुण जमाता कुशंता अन्हुन पाईको मा गौरवान विच्छन अनिल्ट संगय बहन पाईको नापा गुनासा मतिए बच्छा मतिए बच्चा मतिए अनिल्ट थुलो वसी यह अटाजमेंट थी हुनना के. जो नजिक वसी बढ़ी हुन्छा. अटार जना नेरो नजिक थे हुन्चा। वच्चा काल में जो नजिक राह थे लिए त्यसे संगाने तमा के सेंटीमेंट देहले हुन्चा। रहिए हैं वच्चा परण को बच्चा काल में ड़ना को अबस्नपर्न बाद परनी को नजिक थे हुन्चा. जिक आखले हुए दन्यबाद को इन्यद संगाने ने घंचा। आफनी जन्म दिने आमा को साथ प्रे रणावर हौसला का कारण आफुले यू सफलता हासिल गर्न पायको मा आफुलाई संसार के भाग्य मानी छोरा ठांचन नहीं आमा को आसिर्वात के कारण आफुले आट रशाहास बठोल दे देश्र समाज मा आफनो छुट्टे स्थान बनाउन सफल भाईको मा आउनी कुने दुविधामा चायनन जस्तो सुके पर स्थितिलाई पनी सामना गर्दे आफुलाई सुन्दर बनाउन आमा सरिताले करनो भाईको यूबदान प्रती आभार बेक्तर अरदे आमा को हासो को माध्यम बने अनील को प्रती बदता देशको कुना अकंदर आमा अर्थिक्रुक मा कमजुर भाईका नागरी खरुको मुठुको पुचार्मा सहयो करनी अनील को लक्षलाई हामरुपनी सुभकामना डॉक्टर अनील भाट्राईको आमा प्रेम आपनी आमा प्रती को सम्मान रसपना संतानलाई मारग निर्देश करदाई उनीहरुको खरेक सफल्ताको साक्षी बन्न होने महान आमा आशाको त्याग रसमर पनलाई हम्रोपनी सलाम रचिकित्सक छेत्रमा आफुलाई कुषल चिकित्सक को रूपमा उभ्याउन सफल अनिल लाई पनी आगामी कारी कुषल ताको लागी धेरे धेरे शुब कामला आमा श्रिंखलाको आजको अंकलाई बीट मारनु अघी हमरो नियमेती स्तम्भ मेरी आमामा गोर्खाकी प्रसद्ना दवाडीले आफनी आमा आशा मिस्त्र को बारेमा लिखी पठाउनु भायको भावना छोडेरे जान देशुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ भंदी अनुभाव हामिलाई www.amayatnews24nepal.tv मा शब्द फोर्टो सहीत पठाउन सक्ना होने जे नमस्ते आमा मत पाहिलाई धेरे माया गर्शुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आग्याकारी बनावने मेरू आमाने मेरू सवय थोख हो। स्कूल मा सिक्ष खरुको भंदा पनी मेरू लागी पहिलो गुरू आमाने हो। मेरू आमाने गर्दाने आजम म पढ़न सकने, लेकन सकने, सानालाई माया गरन सकने, रठुलालाई सम्मान गरन सकने भाय कीचु। आम तपाई कत्ती महान, मलाय अजे धेरे ग्यानी, धेरे पढ़ने, धेरे लेकने र घरमा एकदम ग्यानी भई र वस्न सिकाउने र प्रेरना प्रदान गरने मीरवा आमाने हो, पहिला त सानोचु जस्तो लागतियो, तर अहिले त मग आठकच्या सम्म पुही सकेको छु, अब त ठूली पनी भई, पढ़ाई बाहिक आमालाई घरमारू काम्मा पनी सहयो गर्ना सक्मे भई कीछु, आमा तपाई बात मैले धेरे कुरा सिक्न पायको छु, र मैले सिकेका कुरा पनी, अब मतपाई संग साथा साथ गर्ना सक्ने भई कीछु, आमा तपाईले दिनु भई को म मायार मार्ग निर्देशली आजम धेरे गौर वान्बेत महसुस गर्न बाई रहे किछू। भविश्य मा असल छोरी भैरा तपाय को सीर उचो पारी राखने छू। झाल झाल झाल